नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको Mr health यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे Unwanted kit के बारे में। दोस्तों Unwanted kit एक एबॉर्शन का किट है, इसका इस्तेमाल गर्भपात में किया जाता है। दोस्तों डॉक्टर द्वारा Unwanted kit को गर्भपात के लिए दिया जाता है। आगे वीडियो पर मैं आप लोगों को Unwanted kit के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों Unwanted kit को मैनकाइंड फार्मा द्वारा बनाया जाता है। अगर आप इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं या आप भी अगर Unwanted kit का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लास्ट तक जरूर देख लीजिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि Unwanted kit का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर का सलाह जरूर लीजिए। डॉक्टर के सलाह के बिना इस tablet का इस्तेमाल कभी भी ना करें। तो दोस्तों Unwanted kit का इस्तेमाल अनवांटेड प्रेगनेंसी से छुटकारा पाने के लिए ही किया जाता है। इसे गर्भपात के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कई बार अनचाहे पेट में प्रेगनेंसी ठहर जाता है, उसे दूर करने के लिए Unwanted kit का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों Unwanted kit का इस्तेमाल करने से अगर आपके पेट में बच्चा ठहर चुका है तो उसे आप गिरा सकते हैं। दोस्तों अगर लीगली देखा जाए तो आप पाँच महीने तक गर्भपात करवा सकते हैं। पाँच महीने से ऊपर आप गर्भपात यानी अबॉर्शन नहीं करवा सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पेट में बच्चा ठहर चुका है और उसका उम्र पाँच महीना क्रॉस कर चुका है तो आप इस कंडीशन में गर्भपात नहीं करवा सकते हैं। अगर करते हैं तो ये बिल्कुल इलीगल है। दोस्तों अबॉर्शन या गर्भपात किस कंडीशन में यानी किस परिस्थितियों में किया जाता है? दोस्तों गर्भपात तब किया जाता है जब महिला शादीशुदा ना हो, तब अगर प्रेग्नेंट हो जाता है तो उस कंडीशन में गर्भपात करते हैं। और महिला अगर शारीरिक और मानसिक तौर पर प्रेगनेंसी के लिए तैयार ना हो तो गर्भपात करते हैं। और अगर प्रेगनेंसी अनचाहे यानी अनवांटेड प्रेगनेंसी अगर हो चुका है, जैसे कि कॉन्डम की लीकेज की वजह से या कॉन्डम फिसलने की वजह से, तब भी गर्भपात करते हैं। इसके अलावा अगर महिला रेप का शिकार हुआ है तब भी उस कंडीशन में गर्भपात करते हैं। तो दोस्तों गर्भपात के लिए Unwanted kit एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही आसान सा उपाय है। Unwanted kit की मदद से आप घर बैठे अबॉर्शन करवा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बिना डॉक्टर को पूछे इसका इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों जब भी आप Unwanted kit का इस्तेमाल करें तो डॉक्टर का सलाह जरूर ले। दोस्तों Unwanted kit एक हार्मोनल दवा है, इसका ज़्यादा मात्रा में यूज़ ना करें। ज़्यादा मात्रा में use करने पर आपकी बॉडी में कई सारे नुकसान दिख सकते हैं और आगे चलकर आपको प्रेगनेंसी धारण करने के समय काफ़ी गंभीरताएं दिख सकता है। सो इसीलिए दोस्तों आप ज़्यादा मात्रा में Unwanted kit का इस्तेमाल ना करें। इसकी जगह आप कॉन्डम या कई कॉन्ट्रासेप्टिव पिल का यूज़ कर सकते हैं जो कि इससे सेफ होता है। दोस्तों बेसिकली Unwanted kit में दो तरह की दवा होता है। इसमें मिफेप्रोस्टोन और मिसोप्रोस्टॉल दो तरह की मेडिसिन होती है जो कि आपको गर्भपात में हेल्प करता है। दोस्तों Unwanted kit का इस्तेमाल आप सात हफ्ते तक कर सकते हैं। प्रेगनेंसी ठहरने के बाद आप सात हफ्ते तक Unwanted kit को ले सकते हैं। अगर सात हफ्ते के ऊपर हो चुका है प्रेगनेंसी तो उस दौरान Unwanted kit आपके लिए फायदेमंद नहीं रहेगा। दोस्तों और एक बार मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि Unwanted kit आपकी प्रेगनेंसी को सिर्फ सात हफ्ते तक ही रोक सकता है, उसके बाद की प्रेगनेंसी को ये रोक नहीं सकता है। अगर आपका प्रेगनेंसी सात हफ्ते से ऊपर हो चुका है तो Unwanted kit आपके लिए फायदेमंद नहीं रहेगा।
Unwanted kit का इस्तेमाल सात हफ्ते तक ही यानी उनचास दिन तक ही कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने तक कर सकते हैं। दो महीने तक की प्रेगनेंसी को गिराने के लिए आप Unwanted kit का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो महीने से ज़्यादा की प्रेगनेंसी के लिए आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों, Unwanted kit कोई गारंटीड सोल्यूशन नहीं है गर्भपात के लिए, हाँ, लेकिन तो भी मैक्सिमम लोगों को इससे पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। तो दोस्तों आइए अब मैं आपको इसे यूज़ करने की तरीका के बारे में बता देता हूँ। ये आप ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर आप गलत तरीके से Unwanted kit को लेते हैं तो ये काम नहीं करेगा। दोस्तों Unwanted kit में टोटल पाँच गोलियां होता है, उसमें से एक गोली होता है मिफेप्रिस्टोन का और चार गोली होता है मिसोप्रोस्टोल का। मिफेप्रिस्टोन का जो गोली होता है ये गर्भपात करता है और मिसोप्रोस्टोल का जो चार गोली होता है ये यूट्रस में खिंचाव पैदा करता है और भ्रूण को बच्चेदानी से बाहर निकालने का काम करता है। तो सबसे पहले दिन आपको करना क्या है, मिफेप्रिस्टोन का जो गोली है ये बड़ा वाला गोली आपको लेना है। सुबह नौ बजे के टाइम आपको कुछ हल्का फुल्का खाने के बाद, चाय नाश्ता करने के बाद इस गोली को लेना है। फिर उसके बाद दूसरे दिन आपको मिसोप्रोस्टोल का दो गोली लेना है। टाइमिंग वही रहेगा पहले दिन की तरह नौ बजे के टाइम। फिर उसके बाद तीसरे दिन बाकी जो बचा हुआ दो गोली है वो लेना है, वही नौ बजे के टाइम। तो दोस्तों इस तरीके से आप Unwanted kit का इस्तेमाल करें डॉक्टर के निगरानी में, आपका गर्भपात हो जाएगा। और इसे लेने के दौरान अगर आपको किसी तरह की कॉम्प्लिकेशन या साइड इफेक्ट दिखने को मिले तो आप डॉक्टर को जरूर बताएं।